laddu gopal को घर में रखने से क्या लाभ होता है? राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel aasthaaurjyotishgyan में, जिसमें कि मैं आपको बताती हूँ धार्मिक और jyotish से जुड़ी कई इंटरेस्टिंग बातें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए मित्रों, आज हम आपको बताएंगे कि लड्डू गोपाल को घर में रखने से क्या लाभ होता है। भगवान कृष्ण के बाल रूप को लड्डू गोपाल कहा जाता है। लोग घर में लड्डू गोपाल रखते हैं जो बेहद शुभ माना जाता है। लड्डू गोपाल को घर के मंदिर में रखने से सुख शांति बनी रहती है। जिस घर में लड्डू गोपाल रहते हैं वहाँ लड़ाई झगड़े कलह नहीं होता है। लड्डू गोपाल रखने से सुख और संतान का भविष्य अच्छा होता है। गोपाल की पूजा सेवा करने से धन समृद्धि में वृद्धि होती है। आप अपने दिल की बात घर में रखें लड्डू गोपाल को बता सकते हैं। कहा जाता है लड्डू गोपाल आपके जीवन के सारे दुख हर लेते हैं। लड्डू गोपाल के स्नान से भोग तक के नियमों का ख्याल रखना जरूरी है। अगर आप लड्डू गोपाल को घर में रखते हैं और उनकी सेवा करते हैं तो आपको पुण्य की प्राप्ति होती है और आपके घर में सुख शांति का वास होता है। और जिन दंपति को संतान सुख नहीं प्राप्त हो रहा है और वह बहुत परेशान रहते हैं, तो वह जब घर में लड्डू गोपाल ले आए और उसकी सेवा करें तो धीरे-धीरे संतान प्राप्ति के योग भी बनने शुरू हो जाते हैं। तो आपको आज मैंने इस video के माध्यम से बताया कि भगवान कृष्ण के बाल रूप लड्डू गोपाल को घर में रखने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो चलिए मित्रों, अगर ये मेरा video आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए और मेरे इस YouTube channel aasthaaurjyotishgyan को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली नई video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा मेरे aasthaaurjyotishgyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो यह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों।